Hey guys, what is up people? This is Abhishek, Master Teacher Officer Vedantu. कैसे चल रही बच्चों जिंदगी? कैसे हो मेरे शेरो शेरनियों? Welcome to one more धमाकेदार सेशन जहां हम समझने वाले हैं कि भाई class 10th में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बुक्स कौन से हैं और कौन-कौन से फ्री रिसोर्सेस अवेलेबल हैं आपके ऑनलाइन और कौन-कौन से प्रिसाइज वेबसाइट्स हैं जहां से आप बहुत सारे फ्री रिसोर्सेज जैसे बुक्स, रेफरेंस बुक, उनके सोल्यूशंस डाउनलोड कर सकते हो, है ना। तो आपको रिसर्च करने की जरूरत नहीं है, वो रिसर्च हमने कर लिया है, मैंने कर लिया और उस रिसर्च को मैं आपको बताने वाला हूं। तो इस सेशन में जो बच्चा एंड तक टिक जाएगा उस बच्चे को एक बात ही क्लैरिटी मिल जाएगी कि भाई बुक्स खरीदने कौन से हैं और कौन-कौन से फ्री में मिल सकते हैं और कौन किस किस वेबसाइट से मिल सकते हैं और किन वेबसाइट, वेबसाइट्स पे भरोसा किया जा सकता है, किन बुक्स पे भरोसा किया जा सकता है। ठीक है, तो शुरू करते हैं विदाउट एनी मोर डिले। और मेरे सेशन में आए तो भाई जोर से बोलो बल्ले बल्ले, ठीक है, बढ़िया है। चलो वीडियो अच्छा लगे तो make sure to hit the like button, share this video immediately to your friends in your school group, in your groups where there is a confusion कि भाई बुक्स कौन सा पढ़ना है भाई, और ये भी प्रूफ देखो abhishek sir ने बोला हो भाई ये बुक पढ़ना है, वो भी कर सकते हो अब, है ना। And subscribe to the channel if in case you are new, क्योंकि हमें पता है कि भाई 50% से, uh, you know come, uh, people watching our video have subscribed. What is this? I just want to watch it for free. Subscription is absolutely free on YouTube, आपके लिए फ्री है, हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है, तो please make sure to hit the like, uh, subscribe button. आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब एक बात ध्यान रखना कि एंड में एक सवाल पूछूंगा, उस सवाल का जवाब मुझे कमेंट से मिल जाना चाहिए ताकि मैं सारे बच्चों को हार्ट्स दे सकूं, है ना। चलो शुरू करते हैं। So most important books and resources for class 10th। सबसे पहले शुरू करते हैं सबसे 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 इंपॉर्टेंट चीज से। अगर आप हिंदू हो तो आप इसको भगवत गीता बोल सकते हो, अगर आप मुसलमान हो तो आप इसको कुरान बोल सकते हो, अगर आप क्रिश्चियन हो तो आप इसको कह सकते हो बाइबल। आप किसी भी रिलीजन से बिलोंग करते हो, ये जो ncert है वो स्टूडेंट के लिए वही, अ, महत्वपूर्ण किताब है जो वो भाई जिस रिलीजन से हो, है ना। तो वैसे ही आपके लिए जो ncert की किताब है वो वैसे ही है सबसे इंपॉर्टेंट किताब as a student for class 10th। अब मैं ये बोल क्यों रहा हूं वो भी मैं आपको बता देता हूं। बहुत बच्चे सोचते हैं क्या सर ncert से हो जाएगा क्या सर, ये कंफ्यूजन आपके दिमाग में रहता है, तो ना मैं थोड़ा क्लियर कर देता हूं और ये क्लैरिटी आपके, आप, आपके पास ना एंड तक रहनी चाहिए, वरना एंड में आके दोबारा पूछोगे ncert काफी है क्या सर, तो समझ लो भी कि ncert का, काफी है कि नहीं, ठीक है। देखो मान लो अगर आपका पेपर 100 मार्क्स का आता है, ठीक है, cbse बोर्ड का अगर आप पिछले 25 साल 50 साल का पेपर उठा के देख लोगे तो हमेशा इजी टू मीडियम लेवल का पेपर हुआ है, है ना। इजी टू मीडियम लेवल का आपका हमेशा बोर्ड का पेपर होता है। अगर इजी टू मीडियम मेरा बोर्ड का पेपर है, इसका मतलब क्या हुआ कि मेरे 80% ऑफ क्वेश्चंस इजी टू मीडियम में बिलोंग करते हैं। 80% क्या, 90% क्वेश्चंस To be correct, yes. 90% questions या तो इजी होते हैं या तो मीडियम लेवल के होते हैं आपके पेपर में। उसके बाद जो 10% सवाल होता है वो थोड़ा सा घुमा फिरा कर, वो थोड़ा सा सोच समझ कर डाला जाता है। क्लियर है? करेक्ट है? तो अब ये जो 82, ये जो 90% का बॉक्स है ना, ये जो 90% सवाल है ना, ये कहां से आते हैं? ये सीधा ncert से आते हैं। इनमें आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ये सीधा का सीधा ncert से ही आता है। There should not be any confusion about this at all, समझे? ठीक है, तो आप समझ गए कि आपका बोर्ड पेपर 90% अगर ncert से आता है तो सबसे ज्यादा ध्यान कहां पे देना है, किस बुक पे देना है? ncert पे देना है। ठीक है सर, अब ncert से कहां से सवाल आते हैं? तीन जगहों से। पहला, ncert का जो एक्सरसाइज होता है वहां से सवाल आता है ऑफ कोर्स। दूसरा, ncert के चैप्टर के बीचों में है ना, इंटेक्स्ट क्वेश्चंस होते हैं। चैप्टर के बीच में एक एक टॉपिक्स के बाद cbsE वालों ने चैप्टर के अंदर ही सवाल डाले हुए हैं तीन चार, है ना, उसको हम इन टेक्स्ट क्वेश्चंस कहते हैं, वहां से आते हैं। तीसरा, अगर एक बच्चा अपनी पढ़ाई के बाद ncert को लाइन बाय लाइन रीड कर देता है तो वहां से भी सवाल आते हैं। मतलब ncert किसी भी एक लाइन को उठा के दे दिया जाता है आपके सेक्शन ए में जहां पे एमसीक्यूज होते हैं, तो वहां से भी सवाल आते हैं। तो ये तीन है, तो आपको ncert इतने ही शिद्दत से पढ़ाई करनी, ठीक है। तो ये हो गया आपका गाइडिंग लाइट बुक ncert और क्यों ये इंपॉर्टेंट है, आपको क्लैरिटी मिल चुकी होगी। ठीक है, तो हम आगे बढ़ते हैं। इसके बाद एक सवाल और है मेरे बच्चों का इस साल में कि will NCERT books change this year 2023-2024 में, यानी कि भाई 2023-24 में क्या ncert का टेक्स्ट बुक बदलेगा? अब इसका जवाब है 99% बदलेगा। हाँ बिल्कुल बदलेगा। क्यों? क्योंकि रिसेंटली मुझे सुनने में आया है आप लोगों से ही, और हमने देखा भी है कि मैथमेटिक्स की जो किताब है ncert की, वो थोड़ी सी पतली हो चुकी है। ऐसा लग रहा है कि मैथमेटिक्स की किताब में थोड़ा सा डाइटिंग करके थोड़ा सा पतला पतले हो गए, वो समझ रहे हो? तो क्यों पतले हो गए? क्योंकि टॉपिक्स डिलीटेड है उसमें से। तो अब तक cbsE वालों ने अपना लेटेस्ट सिलेबस बताया नहीं है। लेटेस्ट सिलेबस जब वो बताएंगे तब जाकर उसी वक्त आपके लिए हम सेशन बना जरूर देंगे, फिर आप समझ लेना। लेकिन अब फिलहाल ncert जो अपडेट होकर आई है उसमें क्लियरली दिख रहा है कि भाई हाँ ncert थोड़ी बहुत बदल सकती है। तो इस बार जब आप लेने के लिए जाओगे किताबें तो आप दुकान वालों को कहना कि भैया हमको ना लेटेस्ट पब्लिश्ड या लेटेस्ट रिलीज्ड ncert की टेक्स्ट बुक देना, पुराने वाले मत खरीद लेना। और अगर दुकान वाले बोले कि भाई साहब नहीं तो नया ही है, तो आप देखना कि पब्लिश कब है। अगर वो इस साल या तो पिछले साल पब्लिश हुआ है तब आप उठाकर देखिएगा। मैं तो कहूंगा भाई इस साल पब्लिश हुआ है तब उठा के देखिएगा। अगर इस साल पब्लिश हुआ है तो फिर डेफिनेटली वो बहुत डिमांड में होगा, मिलेगा भी नहीं आपको, क्योंकि बहुत सारे बच्चे खरीद रहे होंगे। हर साल टेंथ ग्रेड में 40 लाख बच्चे एग्जामिनेशन देते हैं cbsE से, ठीक है। तो बहुत सारे बच्चे हैं किताबों के लिए, तो फिर आप थोड़ा सा रुक जाइए, अप्रैल के महीने में एडजस्ट करिए, मई जून में तो डेफिनेटली आ जाएगा, ठीक है। लेकिन ये हो रहा है तो इसलिए मैंने आपको बता दिया। सर क्या क्या टॉपिक्स डिलीटेड है उसके लिए मैंने एक ऑलरेडी वीडियो बना दी है, CBSE का लेटेस्ट class 10 का सिलेबस और डिलीटेड टॉपिक्स बना दी है। इस साल क्या डिलीट होगा वो तो जब CBSE ऑफिशियली बताएगा तब ये समझ में आएगा, और जब बताएगा तब हम सबसे पहले खड़े रहेंगे यूट्यूब पर आपको बताने के लिए, वो चिंता बिल्कुल मत करिएगा, ठीक है। तो क्लैरिटी मिल गई इसमें। चलो फिर भाई आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल, सर अब सब्जेक्ट वाइज हमें बता दीजिए कौन कौन से रेफरेंस बुक को हम प्रेफर कर सकते हैं। लेकिन बच्चों रेफरेंस बुक तभी आप रेफर करोगे अगर आपकी ncert हो जाती है, अगर आपकी ncert एक्सेम्पलर हो जाती है और आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर लिए हो एटलीस्ट पिछले 5 साल के। अगर आपका ये तीन हो जाता है उसी के बाद आप ये रेफरेंस बुक को प्रेफर करोगे और प्रैक्टिस के लिए, ठीक है, या तो कोई एक पर्टिकुलर टॉपिक को समझने के लिए आप इसको रेफर करोगे। लेकिन अब फिलहाल यूट्यूब में इतने सारे वीडियोस बन चुके हैं टॉपिक वाइज कि आप उन वीडियोस को देख सकते हो समझने के लिए बेहतर बुक्स पढ़ने के बदले, ठीक है। तो ये मेरी सलाह है आपको, टिप है। अब देखते हैं भाई क्लियरली क्या क्या है जिसके लिए आप आए हुए हो। साइंस फॉर class 10 भाई लखमीर सिंह यानी कि एस चंद का जो किताब है वो आप साइंस के लिए सबसे टॉप पर है। समझने के लिए कॉन्सेप्ट्स को, प्रैक्टिस थोड़ा कम लेकिन समझने के लिए ज्यादा। वैसे ही बायोलॉजी के लिए भी है, फिजिक्स के लिए भी है, केमिस्ट्री के लिए भी, सबसे ऊपर यही है, तो आप इनको प्रेफर कर सकते हो। फिर हम बात करते हैं आपके best reference books for class 10th mathematics. Mathematics के लिए कौन से इंपॉर्टेंट किताबें हैं? ऑफ कोर्स सबसे पहला नाम जो आता है आपको पता भी होगा, आर डी शर्मा जी का जो किताब है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। आप चाहो तो आर डी शर्मा जी के you know किताब को ले सकते हो फॉर एडिशनल प्रैक्टिस, लेकिन ncert कोई नहीं भूलेगा। इस साल भी जो हमें सवाल आए थे बोर्ड एग्जामिनेशन में वही थे जो ncert में थे और वही थे जो हमने करवाया था। एंड में हमेशा मैराथन, Sprint X सब जगह करवाते हैं और उन्हीं में से सवाल आता है। तो आपके लिए तो भाई सबसे इजी तरीका ये होता है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो किसी किताब को खरीदने के बदले, ठीक है, याद रखना इस बात का। फिर secondary school mathematics for class 10 by R S Agarwal ji और ऑफ कोर्स अरिहंत का all in one mathematics is also good for practice. हर एक रेफरेंस बुक सिर्फ प्रैक्टिस के लिए है, वो आपका गाइडिंग बुक नहीं बनेगा, हमेशा याद रखना इस बात का, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं फॉर एसएसटी। एसएसटी में आपका golden guide for social science जो है सुधा रस्तोगी जी का और बाकी लोगों का, वो डेफिनेटली आप प्रेफर कर सकते हो, सबसे टॉप पे वही है। फिर ऑल इन वन ऐसे सोशल साइंस भी बहुत बच्चों की तरफ से आता है कि सर हम तो सोशल साइंस के ऑल इन वन लेते हैं, ठीक है। एस एन का भी सोशल साइंस जरूर है, ठीक है। तो बच्चों की तरफ से और हमारा भी यही था कि आप इन तीनों बुक्स को ले सकते हो, तीनों में से कोई एक भी ले सकते हो। देखो यार टेंथ में खर्चा बहुत होता है बुक्स और वगैरह में, तो इसलिए मैंने you know इन सारे पेड बुक्स के साथ साथ जो आपको पैसे खरीदने होते हैं, फ्री रिसोर्सेस का भी आपके लिए लिस्ट निकाला हुआ है, जो वेबसाइट्स में भी कुछ देर में आपको बताऊंगा, ठीक है, ताकि आपकी हेल्प हो जाए, सारी किताबें ना खरीदनी पड़ जाए आपको, ठीक है। और फ्री रिसोर्सेस कहां से मिल सकते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा, तो चिंता मत करना। जो जो खरीद सकते हैं वो खरीदे, लेकिन एक बात जरूर है यार, मैं आपको बताऊंगा एक चीज, एक इंपॉर्टेंट चीज बताऊंगा। देख लिया आपने कि भाई साइंस में मैंने 3 बताया, मैथ्स में 3 बताया, एसएसटी में 3 बताया, ऐसे 9 बुक्स हो गए।
अब हम आगे बढ़ेंगे इंग्लिश के लिए, तो इंग्लिश में भी तीन बता देता हूं मैं। CBSE all in one English, all in one तो भाई बहुत फेमस है इंग्लिश के लिए। अरिहंत का भी CBSE all in one English ठीक है, ओसवाल का भी बहुत अच्छा हुआ है, ठीक है। तो आप ये किताबों को ले सकते हो। अब बात कितनी होगी भाई, चार सब्जेक्ट है, तीन तीन रेफरेंस बुक बता दिया abhishek Sir ने, कुल मिला के बारह हो गए। बारह को खरीदने खरीदने जाएंगे तो कुल मिलाकर ढाई हजार तीन हजार रुपए बन जाते हैं सिर्फ किताबों के लिए, उससे ज्यादा बन जाते हैं मेरे ख्याल से तो। अगर एक किताब मान लो <laughs> दो सौ रुपए का भी है, ठीक है, तो फिर दो हजार चार सौ रुपए तो ऐसे बन जाते हैं, और किताबें सिर्फ दो सौ रुपए की थोड़ी होती है, अब तो बिल्कुल नहीं होते। करेक्ट है बच्चों? तो इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप समझो कि what are the things that we need to keep in mind before we buy a reference book. क्या ये तीनों तीनों खरीदनी है? नहीं सर, बिल्कुल नहीं खरीदनी है आपको। पहले तो ncert, फिर ncert exemplar, फिर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस खरीदनी उसकी बाद है। और ये खरीद, ये देखकर खरीदने की जरूरत है कि नहीं, और जरूरतें क्या क्या है। पहला, जब भी आपको रेफरेंस बुक खरीदो उसमें जरूर देखना कि भाई कंटेंट को आप समझ पा रहे हो कि नहीं। तो सर ये खरीदने से पहले क्या पता, पता कैसे चलेगा? अपने सीनियर से पूछो, अपने जो टेंथ दे चुके हैं ऑलरेडी, आप उनसे पूछिए कि आप लोगों ने क्या किया था इस्तेमाल, कौन सा समझ आ सकता है। वैसे पूछे तो समझ में आएगा अच्छा ये किताब मेरे लिए है, ये तो खरीदिए मत। क्योंकि मैंने देखा हुआ है बच्चे शुरुआत में इतने मोटिवेटेड होते हैं, आप इतने मोटिवेटेड होते हो कि हाँ बाबू भैया के दुकान से सारे किताबें ला दो, हाँ चिंटू भैया की दुकान से सारी किताबें ला दो, चाचा जी आप भी किताबें ला दो, है ना। और किताब किताबों का एकदम ऐसे बिस्तर बना होता है, उसे उसमें से एक भी किताब खोल कर देखा नहीं जाता। तो पैसे बर्बाद ना करें अपने मम्मी पापा के, सिर्फ किताबें खोल कर भी नहीं देखना, सिर्फ उसके लिए खरीदना है, उतने जोश में ना आए। आप पहले टेंथ ग्रेड को समझिए कि कौन कौन सी किताबें आपके लिए जरूरत पड़ सकती है। हमसे पूछिए, मेरा ईमेल आईडी मैं एंड में दे दूंगा, आप चिंता मत करना। हमसे पूछिए, अपने सीनियर से पूछिए, अपने दोस्तों से देखिए कि वो क्या क्या खरीद रहे हैं। फिर अगर आपको लगता है कि जैसे आप यूट्यूब पर टीचर से कनेक्ट करते हो कि ये टीचर अच्छा पढ़ाते हैं, मेरे को अच्छे लग रहे हैं तो मैं इनको फॉलो करूंगा, वैसे ही किताबों का भी ये होता है कि देखो किताब आप फॉलो कर पा रहे हो, समझ पा रहे हो। बहुत सारे बच्चों को एस की किताब समझ नहीं आती क्योंकि बहुत डीप में चले जाते हैं कभी कभी, वो कुछ कुछ सिलेबस के बाहर चीजें हो जाती हैं। बहुत सारे बच्चों को ये रेफरेंस बुक समझ में नहीं आता क्योंकि क्योंकि क्वेश्चंस बहुत हार्ड होते हैं। तो अपने आप को डीमोटिवेट नहीं करना है किताब खरीद कर, अपने आप को मोटिवेट रखना है और पैसे कम बर्बाद करने हैं, क्योंकि इलेवेंथ में तो आप इसके डबल किताबें खरीदोगे, ट्वेल्थ में उसके डबल, फिर जब इंजीनियरिंग में जाएंगे तो फिर तो बहुत किताबें खरीदनी पड़ जाएगी, तो पैसे थोड़े बचा लेते हैं फिर, ठीक है। फिर आपको ये देखना है कि too much content is also waste, मतलब वही वजह से मतलब सिलेबस के बाहर की बहुत सारी चीजें होती हैं। Class 10 reference books must have a good number of questions to practice. There are lot of reference books which only give you explanation about topics और कोई प्रैक्टिस नहीं करवाता उसमें, वो भी देखेगा भाई, वो तो फिर ncert भी काफी है ना, ठीक है। और लैंग्वेज आपको समझना बहुत जरूरी है।
कुछ बहुत सारी रेफरेंस बुक बहुत अच्छी होती है, जैसे, अ, you know ऐसे बहुत सारे, जैसे हमारे भाई, हम जब इंजीनियरिंग कर रहे थे तो इतने बड़े-बड़े साइंटिस्ट की किताबें थे, स्पेशली फॉरेन ऑथर्स के होते हैं, इंडियन ऑथर्स में किताबें कम हो जाती है जब आप, अ, इंजीनियरिंग कॉलेज वगैरह करते हो, तो फॉरेन ऑथर्स की जब किताबें देखते हो आप तो आप पढ़ नहीं पाते क्योंकि इंग्लिश कठिन होती है उसकी, समझाते तो बहुत अच्छा है वो, प्रैक्टिस भी काफी अच्छा हो जाता है, लेकिन इंग्लिश इतनी कठिन हो जाती है कि हम समझ ही नहीं पाते कि क्या पढ़ा, क्या बोल गए भाई, ये, ये बाबूजी क्या बोल गए, समझ नहीं आता फिर हमको। तो वैसे आपके साथ ऐसा नहीं होना चाहिए, किताबें पलट के देखिए आपने तो ये बाबूजी क्या बोल गए, है ना, पता नहीं चल रहा, समझ ही नहीं आ रहा। फिर रेफरेंस बुक का फायदा क्या हुआ? रेफरेंस बुक होता है, रेफरेंस बुक का नाम रखा गया है रेफरेंस बुक, ताकि आप रेफर कर सको कुछ कुछ चीजें। अगर आपको पूरा ही वो पढ़ना होता फिर हम उसको ncert बुलाते ना, रेफरेंस बुक थोड़ी ना बुलाते। <laughs> बात समझ में आ गई? ठीक है, तो ये आपको ध्यान में रखना है, कुछ ऐसे वैसे नहीं कर देना है। अब मैं आपको बता देता हूं कि भाई हॉट फेवरेट कौन से हैं, बच्चों के हॉट फेवरेट कौन से हैं जो इतने सालों से हमको समझ में आ रहा है, वो मैंने यहाँ पे डाल दिया है। तो best reference book for class 10th, hot favourite for everyone is basically, जैसे मैंने कहा था, S Chand for science and Dinesh Chand ji हमारे एग्जाम क्रैकर साइंस भी हैं, ये भी बहुत फेमस है बच्चों के बीच में। अरिहंत के बुक्स और ओसवाल के बुक्स भी बहुत फेमस है, स्पेशली जो ओसवाल के हमारे जो माइंड मैप्स होते हैं वो ओसवाल में बहुत काफी अच्छे तरीके से दिए हुए हैं, तो आप उनके बुक्स को माइंड मैप्स के लिए लेकर या तो फिर ऑनलाइन डाउनलोड कर कर आप प्रिंट आउट निकाल कर दीवार में चिपका सकते हो, जरूरी है को खरीदना है। हाँ, अब आपके दिमाग में होगा कि अच्छा सर खरीदना नहीं है, हाँ खरीदना नहीं है, बताता हूं कैसे, बट हाउ एवर आपके दिमाग में समझ में आ गया हो कि एस चंद फेमस है, एग्जाम क्रैकर फेमस है, अरिहंत फेमस है, ओसवाल फेमस है। टेंथ में बहुत सारे बच्चे यही खरीदते हैं, ठीक है। लेकिन एक और किताब है तो बच्चे बहुत ज्यादा खरीदते हैं, वो है vedantu के तत्व के बुक्स। vedantu तत्व बुक्स जब भाई सेल पे आया था तो स्टॉक आउट हो चुका था कुछ ही दिनों में, क्योंकि बच्चों को इतना पसंद आया। vedantu के तत्व बुक्स को आप हमारे वेबसाइट से खरीद सकते हो, मैं बताऊंगा कैसे, बट आगे बढ़ते हैं। Let me come down to the point कि सर जी बहुत पैसे खर्च करवा रहे हो आप, है ना, ये बता दो कि फ्री कंटेंट कहां से मिलेगा, कोई जगह है जहां से ये सारी चीजें डाउनलोड हो जाए, क्योंकि अभी तो वैसे भी स्क्रीन पे ही वक्त बिताना है, तो थोड़ा बता दो ना आप। लो, websites to get free resources, ये सारे के सारे लिंक है, या तो आप इनका एक फोटो ले लो अभी, या मैं आपको दिखाता हूं सारे लिंक को खोलकर, या तो आप इस सेशन का पीडीएफ डाउनलोड कर लेना। पीडीएफ जो है मैं हमारे टेलीग्राम ग्रुप में डाल दूंगा, जहां पे 30,000 से ज्यादा बच्चे हैं और हर बार जब ऐसे सेशंस होते हैं तो इनके पीडीएफ का लुत्फ उठाते हैं वो, है ना। फ्री पीडीएफ मिलती है आपको वहां पे, तो फ्री कंटेंट कहां से मिल सकता है? vedantu के इस चैनल से भी मिल सकता है। हर एक इंपॉर्टेंट सेशन का पीडीएफ हम डाल देते हैं, ऑन डिमांड सेशंस का पीडीएफ हम डाल देते हैं हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे। जो बच्चे बोलते हैं सर डाल दो ना, सर हम डाल देते हैं भाई फ्री में, ठीक है। तो टेलीग्राम ग्रुप का जो लिंक है वो भी डिस्क्रिप्शन में है, जाइए अभी के अभी टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करिए। बढ़िया, चलो भाई साहब आगे बढ़ते हैं and let's focus on this free websites. तो इन सारे फ्री वेबसाइट्स को मैंने खोल कर रखा हुआ है, तो let me show it to you one by one.
सबसे पहले हमारे भाई ओसवाल जी का जो हमारा है ना वेबसाइट है वही खुला हुआ है, और आप देखोगे इसमें एक सेक्शन होती है फ्री रिसोर्सेज की। आपने क्लिक किया, आपने देखा भाई कॉम्पिटेटिव है, cbse है, आईसीएसई के लिए, ncert बुक्स है, ओलंपियाड, एनटीएससी सब कुछ है। तो ncert बुक्स आपको दिखेगा भाई class 10 के बुक्स रखे हुए हैं, फ्री में डाउनलोड कर सकते हो। एग्जाम्पलर बुक्स है, फ्री में डाउनलोड कर सकते हो। क्या चा-, क्यों खरीदना है? cbse के अलग से उनके पास भाई class 10 के लिए अगर आप देखोगे तो syllabus, sample question paper, question bank, previous year question paper, cbse सब कुछ भाई वो रखे हुए हैं फ्री रिसोर्सेज के सेक्शन में। तो आप डेफिनेटली यहां से फ्री रिसोर्सेज डाउनलोड कर सकते हो। जो जो नहीं खरीदना है खरीदना मत, इसलिए क्योंकि किताबों की खुशबू बहुत अच्छी लगती है। Literally a lot of students told me this कि किताबों की खुशबू बहुत अच्छी लगती है सर, इसलिए हम खरीद लेते हैं। तो मैं भी आपको ये कहता हूं, आपके पेरेंट्स को और आपको भी आगे जाकर कड़क कड़क नोटों की खुशबू बहुत अच्छी लगेगी, पैसों की खुशबू। तो वो जब चली जाते हैं ना दुकान वालों के पास, तो पेरेंट्स का दिल बहुत दर्द करता है। जब मिल रहा है फ्री रिसोर्स ना तो ले लिया करो, ठीक है। किताबों की खुशबू अच्छी, सूंघना जितनी किताबें चाहिए मैं, मैं भेज दूंगा आपके घर पर, ठीक है। या तो फ्यूचर में बहुत बहुत किताबें होंगी भाई आपके। आप जब काम, काम शुरू करोगे ना, काम करना शुरू करोगे तो आपके बेंच पे किताबें रखी जाएंगी, आपके सीनियर ऑफिसर बोलेंगे सब कर कर आना, तो आप किताबें पेपर्स ऐसे करते रहना, और बाकी प्लीज पैसे अभी फिलहाल खर्च मत करो, ठीक है। ये तो हो गई ओसवाल जी की वेबसाइट पे। वैसे ही आपका एक और है स्टडी गाइड 360, यहाँ पर, यहाँ पर ये पूरा पूरा फ्री सोल्यूशन ही है। आप देखोगे कि भाई ओसवाल जी के, अ, यू नो, अ, वेबसाइट पे आप देखोगे कोई भी ऐसा ऐड नहीं चल रहा है, देख रहे हो आप, क्योंकि ओसवाल वाले जी पैसे वाले जी हैं, उनको ऐड चलाने की जरूरत नहीं है, पैसे कमाने के लिए फ्री रिसोर्सेस वो दे सकते हैं, क्योंकि उनकी किताबें इतनी खरीदी जाती है, ठीक है। लेकिन जैसे आप जाओ हमारे स्टडी 360 में आपको दिखेगा कि भाई साइड में थोड़ा सा ऐड वैड वगैरह चल रहा होगा, क्योंकि भाई ये फ्री रिसोर्सेस ही प्रोवाइड करते हैं, और अगर इनको थोड़े बहुत पैसे कमाने हैं तो उनको ऐसे गूगल से ऐड चलवाना पड़ेगा, तभी उनको पैसे कमाने होते हैं। तो आप कृपया करके इरिटेट मत होइएगा इन सबको देखकर, but you get the idea right. अगर वो आपका हेल्प करना चाहते हैं तो उनकी हेल्प आपको भी करनी पड़ेगी, ठीक है। तो इसमें सारे सारे फ्री रिसोर्सेस हैं, इसमें ncert सॉल्यूशंस भी हैं, आर डी शर्मा के सॉल्यूशंस भी है, I T J E solve solutions भी हैं, आप class 10 के अलग से रिसोर्सेज भी हैं इसमें, ठीक है। जैसे मैंने कहा ऐड आते जाएंगे। बाय द वे एंड में मैं आपको बताऊंगा मेरे दो फेवरेट वेबसाइट्स के बारे में, मेरे पर्सनल दो फेवरेट वेबसाइट जहां से मैं तो बहुत सारी चीजें डाउनलोड करता हूं, तो बताऊंगा आपको। लेट मी टेल यू, मेरे घर पर ncert की किताबें नहीं है, ठीक है। मैं बता देता हूं आपको, I have not bought NCERT text books, NCERT exemplar text books, Tatva books till now, और any reference book. I use these free resources.
मतलब इन जनरल मेरे को ncert किताबें खोले हुए सालों हो गए, मतलब मैं, मैं देख कर नहीं पढ़ाता आपको, जो मैंने सीखा है मैं पढ़ा देता हूँ। To be very honest, physics का जो टेक्स्ट बुक है मैंने देखा ही नहीं है पिछले चार पाँच सालों से, मतलब पाँच साल जब जब मैंने टेंथ कंप्लीट किया था और जब मैंने कंपनी ज्वाइन करी थी उस वक्त मैंने एक बार खोल के देखा था ये जाने के लिए अब सिलेबस क्या चल रहा है। फिर मुझे समझ में आया कि सिलेबस तो वही है जो मैंने दस साल, दस साल बारह साल पहले पढ़ी थी, तो मैंने किताबें खोल के नहीं देखी, ठीक है। तो देख लेना आप, बढ़िया। हाँ जी, तो इसके बाद फिर आती हैं तो class 10 का मैंने खोल दिया था। class 10 की आप देख सकते हो बहुत सारे ncert सॉल्यूशंस है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी है, नोट्स भी है, नोट्स भी है भाई, तो देख लेना, डाउनलोड कर लेना, ठीक है। फिर आती है आपकी स्टडीज टुडे वाला जो वेबसाइट है, ये भी सही है, स्टडीज टुडे, ठीक है। इसमें भी आप देख पाओगे cbse का सेक्शन है, ये भी फ्री वेबसाइट है, तो फ्री वेबसाइट तो इसलिए आपको ऐड दिखेगा साइड में, ये गूगल ऐड है, ठीक है, ऐसे ऐड दिखेंगे आपको, तो यहाँ से भी आप चीजें डाउनलोड कर सकते हो। फिर आगे बढ़ते हैं और ये आ जाता है आपका सेल्फ स्टडीज का जो है ना, इसमें भी आपको दिखेगा ऐड चल रहा होगा साइड में, तो चलेगा। ये सारे के सारे वेबसाइट जो है आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आप नोट डाउन कर सकते हो या तो पीडीएफ से लिंक उठा सकते हो, ठीक है। अब बारी आती है मेरे दो फेवरेट वेबसाइट्स की, जहां से मैं बहुत चीजें डाउनलोड करता हूं। मेरा second favourite website of course ही बात है ncert सॉल्यूशंस जो है लर्न cbse का। लर्न cbse पिछले कुछ सालों में सबसे ऊपर आता है in the terms of searchability on Google, क्योंकि बच्चे बहुत प्रेफर करते हैं ncert के सॉल्यूशंस। आप देखो यहाँ पे ncert बुक्स भी है, सॉल्यूशंस भी है, library, math formulas, MCQ, text book solution, CBSE syllabus, extra questions, सब कुछ है आपके टेंथ ग्रेड के लिए। आर डी शर्मा का भी सॉल्यूशंस है, सैंपल पेपर्स भी है, टेक्स्ट बुक सॉल्यूशंस भी है, चैप्टर वाइज आपको मिल जाएंगे इसमें बहुत सारी चीजें, सब्जेक्ट वाइज मिल जाएंगी बहुत सारी चीजें। तो there is a good free solution set here with Learn CBSE, आप देख सकते हो उनको, ठीक है। तो ये मेरा सेकंड फेवरेट वेबसाइट है। अब चलते हैं मेरे फेवरेट वेबसाइट की तरफ, जहां से जो गूगल में टॉप रैंक करता है, जिसको देखकर स्वाद आ जाता है। पता है कौन सा? गूगल में सर्च करोगे कोई भी सोल्यूशन, ये वेबसाइट आपके सामने आएगी सबसे पहले, और वो है टना टना vedantu की वेबसाइट। यस, vedantu वेबसाइट पिछले कई सालों से ncert सॉल्यूशंस अगर आप सर्च करते हो गूगल में टॉप पर आती है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस टॉप पर आती है। हाँ जी, तो हमने यूट्यूब के अलावा भी वेबसाइट पे भी बहुत सारे फ्री रिसोर्सेज रखे हुए हैं, है ना। वो फ्री रिसोर्स कैसे मिलेंगे आपको? जैसे vedantu की वेबसाइट पे जाओगे, you will get free study material का पूरा सेक्शन और फ्री लाइव क्लासेस का भी पूरा सेक्शन। हाँ, यूट्यूब के अलावा भी लाइव क्लासेस फ्री होते हैं, आप वो भी देख सकते हो। और लाइव क्लासेस में फ्री लाइव है, फ्री रिकॉर्डेड नहीं है ये, ठीक है। हम दूसरे कंपनी की तरह रिकॉर्डेड नहीं करते हैं, हम लाइव करते हैं यूट्यूब पर भी, यहां पर भी, ठीक है। तो फ्री लाइव क्लासेस हम वहां पे अटेंड कर सकते हो यूट्यूब के अलावा। और स्टडी मटेरियल पे जाकर आप ncert के सॉल्यूशंस आपके क्लास टेंथ, क्लास ट्वेल्थ सबके लिए पूरा डिटेल में सारा सारा ncert सॉल्यूशंस है, ठीक है। साथ ही साथ आपको यहाँ पे मिल जाएंगे पॉपुलर बुक सॉल्यूशन, जिसमें आपके ऑफ कोर्स आप देखोगे इसमें कि आपके लिए यहाँ पर एक्सेम्पलर के सोल्यूशंस भी हैं, आर डी शर्मा जी के सोल्यूशंस भी हैं, आप देखोगे यहाँ पर आर एस अग्रवाल जी के सोल्यूशंस भी हैं, एच सी वर्मा जो इलेवन ट्वेल्थ में उनके सोल्यूशंस भी हैं, लखमीर सिंह जी के सेशन के सोल्यूशंस भी हैं, सैंपल पेपर के क्वेश्चन पेपर विद सोल्यूशंस भी हैं, और सारे के सारे आर एस अग्रवाल जी का भी you know book और सोल्यूशंस भी यहाँ पर है। तो जो भी रेफरेंस बुक मैंने आपको बताया था इंपॉर्टेंट, उन सबके सोल्यूशंस के साथ साथ यहाँ पे हैं चीजें, तो भाई मिस आउट तो आप मत करो। साथ ही में आपको ऊपर ही दिख जाएगा popular text book solutions, NCERT solutions, revision notes भी हमारे वेबसाइट पर हैं, CBSE के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी हमारे वेबसाइट पे हैं। ऐसे बहुत सारी चीजें आपको यहीं पे मिलती जाएंगी, आप देखते जाना। दोबारा चलते हैं फ्री स्टडी मटेरियल पर, देखते हैं क्या अच्छा CBSE पे क्लिक करते हैं, देखते हैं क्या होता है। क्लिक किया हमने और हमने ये देखा CBSE के यहाँ पर, हाँ जी कहाँ गया, ऊपर ही रहेगा क्या, हाँ आपके लिए ncert सॉल्यूशंस हैं, पेपर पैटर्न्स हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, रिवीजन नोट्स हैं, मैथमेटिकल फॉर्मूलाज है, सैम्पल पेपर। तो बेसिकली जो लर्न CBSE दिखा रहा था आपको, वैसे ही उससे भी कहीं ज्यादा आपको यहाँ पे मिल जाएगी। और मैं आपको बता देता हूं कि हमारा जो डेटा रहा है ना, मैं बताता हूं ध्यान से देखना, हर महीने हर महीने 25 से 30 मिलियन लोग, अब सर ये 25 से 30 मिलियन लोग क्या होते हैं यार, यानी यानी कि 2.5 से 3 करोड़ लोग बच्चे हर महीने vedantu की वेबसाइट पे आके इन फ्री रिसोर्सेस को यूज करते हैं। सर 2.5 से 3 करोड़ बच्चे, 10 तो सिर्फ 10 लाख 40 लाख बच्चे देते हैं, हाँ सही है, लेकिन हमारे पास रिसोर्सेज क्लास 1 से है, इसलिए 2.5 से 3 करोड़, ठीक है, डेटा बराबर है, ऐसे चिंतित मत हो जाना, ठीक है। तो हाँ इतना हिट होता है vedantu की वेबसाइट पे, तो आप डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। और अगर कोई भी दिक्कतें हो, ऑफ कोर्स ही बात है, मेरा ईमेल आईडी मैं आपको दिखा देता हूं, बता देना मेरे को। मूविंग ऑन फॉरवर्ड, अब बस मेरा ईमेल आईडी बताने से पहले आपको बता देता हूं कि which is the ultimate reference, this channel bro, this channel I can guaranteedly tell you, अगर कोई बच्चा इस चैनल को देखता है उसको रेफरेंस बुक की जरूरत नहीं है, उस बच्चे को कोई भी गाइड की जरूरत नहीं है, उस बच्चे को कोई भी सैंपल पेपर की जरूरत नहीं है, क्वेश्चन बैंक की जरूरत नहीं है, उस बच्चे को ncert एक्सेम्पलर की जरूरत नहीं है, उस बच्चे को ncert की भी जरूरत नहीं है अगर कोई बच्चा इस चैनल को देखता है, क्योंकि हम इतने डेप्थ में इतने डिटेल में पढ़ाते हैं कि कोई भी बुक इररिलेवेंट हो जाता है। आप जाइए हमारे इस साल के पेपर डिस्कशन को देखिए बोर्ड एग्जामिनेशन के बाद, आप देखोगे 4-5 लाख व्यूज आए हुए उसमें उसी दिन, एक ही दिन के अंदर। तो आप जाइए और कोई भी सब्जेक्ट को उठाइए, एसएसटी, मैथमेटिक्स, साइंस, किसी भी सब्जेक्ट का देखिए पेपर डिस्कशन बाय vedantu, या तो हमारे चैनल पे देखिए, आपको दिखेगा उसमें कमेंट्स, उसमें चैट में आपको दिखेगा सर आपने जो पढ़ाया था, मैम आपने जो पढ़ाया था वही आया, सर जो आपने पढ़ाया था वही आया, क्योंकि हमारे पास इतने साल का एक्सपीरियंस है, हमको पता है कि क्या आने वाला है। And Vedantu is known for leaking paper every single year. Why? Because we know what's gonna come. इसलिए मैं बता रहा हूं आपको, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, शुरुआत से हमें फॉलो करना, और जो बच्चा हमें शुरुआत से फॉलो करता है यूट्यूब से फ्री में टॉप करता है। 99.8, 100, 99.6, 5, 7, 4, 3 सब कुछ मिला है बच्चों को। So don't waste your time, hit subscribe. ठीक है बेटा, share this video right now. तो हाँ, ये रही मेरी ईमेल आईडी के dot Abhishek at the rate Vedantu dot com. आप लोग मुझे रीच आउट कर सकते हो यहाँ पे कोई भी दिक्कत के लिए, या तो कमेंट्स मुझे बता सकते हो कि क्या है। अब मैं आपसे वो होमवर्क दे देता हूँ आपको, आप मुझे बताइएगा कि class 10 में आप कौन सा रेफरेंस बुक फॉलो करने वाले हो या सिर्फ vedantu 9 and 10 चैनल को सब्सक्राइब करने वाले हो। Let me know in the comment section, and as always ending this video with take care people, peace.